जै मसी की जै येश्यू शालोम आज जो विशे परमेश्यू के आत्मा ने मुझे दिया है हाला कि इस विशे पर कुछ दिन पहले मुझे ठीक से पता नहीं क्योंकि इस लॉकडाउन के दर्मियान मुझे पता नहीं कि मैं कितिनी सारी राज्यों में कितिने सारी पेज़ेस पर मैं प्रचाग कर चुका हूँ लेकिन किसी भाई ने मुझे पिछले हथे में बताए कि पास्टर जी more than 600 मेसेज आपने अप्राइल से लेके नवंबर के सेकेंडरी तक दिया है मैंने का कि ये सारी महिमा सारा जलाल मैयश्य मसीगों देता हूँ उसकी बदोलत उसकी करुना की बदोलत मैयस से कई कर रहा हूँ और करता रहूंगा फिर वो 600 हो या 6000 हो दोसन मैटर और जब कश्मिर से लेके करन्या कुमारी तक शायदी ऐसे कुछ तीन चार राज्यों को अगर छोड़ेंगे तो अल्मोस्ट भारत के वीवीदर राज्यों में परमेश्यों ने इस ऑनलाइन सिवकाई के माध्यम से मुझ जैसे नाकाम विक्ति को इस्तिमाल किया इसलिए मैं सारा आदर सारी महिमा विद परमेश्यों के पुत्र के नाम में येश्यों के नाम में यहोवा पिता को देता हूँ क्योंकि यह सबसे बड़ा अनुगर यह कि इस धर्ती पर हम महफूज है कितने हैं जो इस संसार को छोड़ चुके किसी को जलाया किसी को दफनाया कितने पर्यवार बुजड गए लेकिन आप और मैं अगर महफूज है तो ये खुदा का रहन करम अंपर है तो उसको जाया मत होड़े दो जिसने मुझे चुना उसकी और मैं बड़ू तेरे खुण से रंकी सलीप पर सनी सलीप कर खीचा मैं जाओ मैं जीऊ या मरू वो तेरे लिए आज हमारी जीवन का मकसद होना चाहिए आज बहुत सारे लोगों के मकसद शावरिक मकसद बन गए इसलिए कई ना कई उनकी गाड़ी आज गड़बड़ा रही है कई ना कई फिसल रही है किसी की गाड़ी बिना ब्रेक की गाड़ी बहुत ही बड़ी स्पीड में अधो लो कर आया हूं शायद मुझे देखने वाले बहुत कम लोग हो या को ही ना हो क्योंकि हम जो प्रचार के हम भीड को देखकर या संख्या को देखकर प्रचार नहीं करते प्रवेश्युम ने अगर वचन दिया है उस वचन को आमें डिलीवर करने आपके पास अगर जब एमजन को जब या कोई भी पार्सल लेकर कुरियर वह आता है तो उसका काम है केवल डिलीवरी देना है वेटर का काम है सर्व करना है पोस्टमन का काम है चिट्टी देना है वह चिट्टी आपको लेना है पढ़ना है क्या करने हो आपका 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 चुनाओ है क्योंकि परवेश् शेतर में चला जाता है तब एक बड़ी ठोकर खाने का कारण बनती है इसलिए बहुत सारे लोगों ने शुरुवात तो आत्मा में की लेकिन आभी वो शारवरिक दश्या में वो विजय होना चाहिए पॉलुस कहता है कि बुद्धी इन गल्तियों तुम्हें किसने बहकाया त तुमने शुरुवात तो कीते आत्मा में लेकिन आभी या शरीर में जयींद्स होना चाहते हो हो time अगार्ज م्हाज जो टॉपिक है वो ये बात किसी को आच्छी लगती नहिए किसी को इस बात के उपर मनन करने को अच्छा लगता नहीं कोई विक्ती इस बात को प्यार से लेता नहीं है कोई विक्ती इस बात को हालेलुया आमेन कहिकर लेता नहीं है आज जो टॉपिक लेकर आया हूं मैं इस टॉपिक का जो पहला शब्द है वो है डाट दूसरा शब्द है ताड़ना किसरा शब्द है उलाहना और चौता शब्द है फटकार हर हम लोग इतना बीटा खाखा के सभी जगे पर मोटिवोशनल प्रिशिंग चल रहे अच्छी बात है ब्लसिंग मेसेज़ चल रहे बहुत अच्छी बात है प्राफिटिक मेसेज़ चल रहे और सारी बात गुम फिरकर इस देह को और किस तरीके से मुझे खुशी मिलेगी किस तरीके से मैं खुश रहूंगा यही बातों के लिए मोटिवेशनल प्रचार रग लोगों को मोटिवेट कर रहा है इस्पायर कर रहा है उन्हें एंकरेज कर रहा है कोई पश्चत आप नहीं कोई उदार की बात नहीं कोई नियाई का संदेश नहीं सब जगे पर लगाता सब की गाडिया एकी दिशा में जा रही है लेकिन मुझे आपको बंदा नहीं और और ये सारी बाते देह के लिए निश्चित लापदाएके लेकिन आत्मा के लिए नहीं है शाहिद ये प्रचार सुनने के लिए कड़वा होगा लेकिन जीवन देने वाला होगा इसलिए मैंने शुरुआती किये कि मुझे भले ऑनलाइन में एक भी विक्ती देखता नहीं होगा कोई प्राब्लम नहीं है लेकिन मुझे पता है कि अगर खुदावन ने वह वच्छन भेजाए अगर इस वच्छन के द्वारा अगर एक विक्ती भी मन फिराता है तो बाइबल का परवेश शुर कहता है स्वर्ग में स्वर्गदूत बड़ा आनंद करते जब एक पापी अपना मन फिराक कर एक गहन पश्चाताप के द्वारा अपनी चाल चलन को बदल कर मसी के चाल पर जब चलता है तो स्वर्ग में बड़ा आनंद होता है बड़ी भीड बड़ा पंडार लगाने के द्वारा हजारों लोग जिस सभा में इकटा होते उस सभा के द्वारा मुझे आपको बताना है कि परवेश वर खुश नहीं है इसका मतलब वो चर्च होना नहीं है मैं उसके खिलाब में होना चाहिए लेकिन वो चर्च होना चाहिए जहाँ पर पश्शताव जहाँ पर उद्धार जहाँ पर नियाए के बारे में जिस सभा में आगा किया नहीं जाता है मुझे आपको बताना है खबरदार हो जाओ आप कही पर गलत जगे पर जा रहे हो आपको आज मुझे आपको बताने जो चार शब्द मेने बताए नमबर एक डाट नमबर तीन नमबर दो ताड़ना नमबर तीन उलाहना और नमबर चार हटकार मैं अगर पुछूँ का किसी को डाट चाहिए क्या किसी को टाड़ना चाहिए क्या सब लोग कान बन कर लेंगे मोबाइल आत में लेंगे या लाइव सेशन से चले जाएंगे आज कोई नहीं चाहता है कि मुझे डाट लो आज कोई ने चाहता है कि मुझे करेट करो आज इस पीडी में जो हम जी रहे ना यह सबसे बड़ी विद्रोह करने वाली अलगाव करने वाली बलवा करने वाली बगावत करने वाली बागियों की यह पीडी है ये शुमसीर इस पीडी को यही नाम दिया है ये पीडी बगावती पीडी है ये पीडी विद्रोह करने वाली पीडी है और इस पीडी को आज बच्चों को माबाव की डाट नहीं चाहिए आज जूनियर को सीनियर की डाट नहीं चाहिए आज कलिसिया को पासबान के या जो भी सेवगे उसके द्वारा आने वाला डाट लगाने वाला करशन करने वाला चुभाने वाला ये संदेश अच्छा नहीं लगता है आज आज आपको मुझे बहुत ही समझदारी से अपने जीवन को जाचना होगा क्या सच में मुझे जो मटेरियल मिल रहा है क्या उसके द्वारा मेरे आत्मिक उन्नती हो रही है जो मैं सुन रहा हूँ, जो मैं देख रहा हूँ, जो मैं स्विकार रहा हूँ क्या ये बाते मुझे येश्यु मसी की पविटर आत्मा के सामर्थ के द्वारा मुझे पिता की और नसिक लेकर जा रही है क्या मुझे बढ़ा रही है आज इन बातों के उपर हमें बहुत ही गहराई से अर्जेन करना होगा कोई विक्ति को आज एक ऐसी पीडी बन गई है आप एक बात बताना चाहता है उसमें आती है अधिन्ता ये बात ही जब किसी को बताई जाएगे ना जो विक्ति डाट को नहीं सहता है जो ताड़ना को नहीं स्विकारता है जो उलाना को नहीं मानता है जो फटकार को नहीं एकसेप करता है वो विक्ति अधिन्ता में नहीं वेता है तो वो विक्ति अपनी शीवन में विद्रोह करता है बगावत करता है बलवा करता है दे आर रबेलियन पीपल जिसे मराटी में बला गया बंड आज हम देखते हैं कि बहुत सारे पक्ष के अंदर पार्टियों के अंदर जब कोई एक विशित पार्टी का होता है लेकिन जब दुसरी कोई पार्टी उसको प्रवलोबन देती है तब वो अपनी पार्टी के साथ गतारी करते हुए विद्र अगर आपके जीवन में अगर आपको कोई डाटिने वाला नहीं है आपके जीवन में अगर आपको कोई करिट करने वाला अगर कर्क्षन करने वाला आपके जीवन में आपका कान पकड़ने वाला अगर कोई नहीं है ना तो आपके जीवन में आप एक अभाग्य विक्ति मत वो हो लेकिन धन्य वे लोग जिनका कान खिचने के बाद जो कान खिचने देते हैं और उस कर्क्षन को accept करते हुए परमेश्वर की राव पर चलते हैं धन्य वे बच्चे जो अपनी माबाब की डाठ प्यार समझ के लिए थी वाइबल का परमेश्वर नितिवचन सत्ताई पाच में कहिता है खुली डाठ गुप्त प्रयम से उत्तम होती है लेकिन आज नोबड़ी वांट करेक्षन नोबड़ी वांट करेक्षन एब्रीबड़ी वांट एंकरेजमेंट मोटिवेशन यही बाते चाहिए हरे को हमारी गल गलती पे कोई उंगली रखना नहीं चाहिए हमें केवल आप मोटिवेट करो एंकरेज करो हमको बड़ावा दे दो हमारी गलतियों पे परदा दालो हम बले पूरे तो भी को दुनिया में यहार एनोइंटेट आज की यह बड़ी बिमारी मसिहत में साधारन विश्वासी से लेके चर्च के लीडर से लेके वर्शिप करने वाली वर्शिप टीम से लेके एसिस्टन पास्टर से लेके पास्टर तक आज यह एक बिमारी लगी हुए मसिहत में ये बिमारी जिने डाट की दवाई अच्छी नहीं लगती है ये बिमारी जो उलाना का इंजेक्शन नहीं लेता है ये बिमारी वहाँ पे ताणना का सलाइन वाटर भी नहीं लेता है आज ये बिमारी मसियत को बड़े पैमाने में लगी हुई है इसलिए आज जगे जगे पर राज्य राज्य में देश देश में बगावत करने वाले बागियों की एक बड़ी संक्या सब्जेके पर दिखती है परिवार में बाज बगावत हो रही है परिवार अलग हो रहे जॉइंट पेमिले में रहिने वाले आज एक दुसरे के अधिंता मिना रहने के वज़े से अपना अधीकार्थ राप्ते करने के लिए वो परिवार से अलग हो जाते परिवार के अंदर दिवार चुनवा देते कही पर भी जाओ नोकर्ष चोड़ दिया क्यों चोड़ दिया मेरा बहुस मुझे वोट डाठता मेरा बहुस मेरी घल्टिया दिखाता है मोह बहुस मुझे यह Karena वो करता है इसलिए मैंने नोकर्ष को रिजाइन कर दिया राशिनामा दे दिया आज कुझे आपको बताना है आप अगर विश्वासी हो एक मसी हो एक सच्चे मसी हो तो बाइबल का परमेश्वर पहला पत्रस का दुसरा दियाए में है अगर आप गवर से वापे पढ़ेंगे तो आपे दियाए कि आपके जो अधिकारी भले वो करमी क्यों ना हो उनकी अध दिन्ता के वारे में कोई सुनना नहीं चाता ताट कोई सुनना नहीं चाता ताड़ना कोई लेना नहीं चाता उलाना कोई स्विकार नहीं चाता फटकार कोई मानता नहीं है इसलिए आद मसीयत में एक बड़ी भीड आमें दिखती है आप वो भीड ऑनलाइन में भी आ गई सुरुज़ात में एक साधाना सर्व में शुव करते ये थोड़ा सा पॉपुलरीटी जब लोकल में काम करने वाले हिँ इंटरनाशनल बन जाते जिन्होंनों कभी एक आत्मा को जिता नहीं होता है जिन्होंनों किसी को समाचार सुनाई नहीं होता है जिनके पास कोई भेडशाला मतलब कोई चर्श नहीं होता है जिनके पास अपनी कोई भेड़ नहीं होती है वो गिटार लेके पास्टर बन जाते यह सुनने के लिए बहुत कड़ी भी बात है जो कई ना कई विद्रो करने के बाद कई ना कई किसी अपने सिनेर विक्ति के साथ दगावाजी करने के द्वारा वो कई ना कई जाकर मिनिस्ट्री करते और इन लोगों को जो लोग मिलते न भटके वे लोग ही मिलते हैं यह विद्रो करने वाले लोग ही मिलते हैं और जब यह इकटा बन जाते तो इनका एक ग्रूप बन जाता है और आज मुझे आपको बता ला है मैं सभी को नहीं बोल रहा हूँ लेकिन आज अनलाइन में मैं कुछ लोगों को भी देख रहा हूँ कि जिनों ने कुछ पेज को बनाया पंजाब से किसी को बुलाते या भी ऑनलाइन में किसी को भी हम अगर इन्वाइट करते हैं कोई भी कहिता चलो नो प्रॉब्लम हाई मैं खाली मैं आता हूँ प्रचार के लिए लेकि बड़ी दिन के बाद उनके नाम क्या आगे आ गया पास्टर प्रॉफेट आपोस्टल इवांजलिस्ट पीचर अभी तो यंग प्रॉफेट ओल्ड प्रॉफेट डॉक्टर रेवरेंट यह सब बंद गया भी आज कोन सी मिनिस्ट्री चलों पता आपको मैं इसको नाम देना चाहता हूँ आइब्रेट मिनिस्ट्री आइब्रेट पता आपको जब कदू होता है जब छोटा कदू मरवटित भपडा कदू को उसको पकने के लिए पूरी तरह से नैचरली उसको पकने के लिए कुछ तक्रिबबन 20 से 25 दिन लगते लेकिन उसका दू को एक इंजेक्शन दिया जाता है केमिकल इंजेक्शन इंजेक्शन मिलने के बाद जो 25 दिन के बाद जो कदू पकता है ना खीरा जो पकता है ना वो कदू 25 घंटे में पककर उतना बड़ा हो जाता है आज हाइब्रेट मिनिस्ट्री चल रहे है अजीजू यह हाइब्रेट मिनिस्ट्री के आज हमें लग रहा है कि हम बहुत ऑनलाइन में चल रहें लेकिल मुझे आपको बताना है ऑनलाइन में अच्छा काम भी हो रहा है लेकिल उसके साथ-साथ ये विद्रो करने वाले बगावती लोगों के द्वारा मसियत को कई ना कई वो दीमप खोकला कर रही है दूप या मैं आज सुबह से प्रात्म करें प्रभु प्रचार करना मुझे प्रभु क्या बत करने कि पिछले वक एक पेज के उपर मुझे पर्मेशुर ने यही विश्यह दिया था बहुत साथ साथ के उपर बात कर चुगे वह प्रभु के अनुगरसे अईसा मेरे काट से ग काम विक्ति का इस्तिमाल किया इसलिए मैं सारा आधर और सारी महिमा यश्यु नाश्री के नाम में उस यहोवा बाप को देता हूं वह बाप में जीवन क्यों नहीं जी रहे हम एक विक्ति को ब्लेसिंग का मैसे चाहिए अल्वेडी उसके पाद बहुत धन पड़ा हुआ है रात के समय में इसके लिए प्रफेट लोग आ जाते आफ्रिका से ऑस्टिलिया से पंजाब से केरला से साउट से नौर से और इनके प मैं रिपेंटन्स करने का और सैलिवेशन फिर से एक बार रिचार्ज करने का है आज मुझे बताने के लिए कोई भी ये बार बताने के लिए कोई आनन्ने हो रहा है मैं सुबह से एक लड़ाई कर रहा हूँ प्रातना में कि प्रभू क्या सच में मुझे यही प्रचार करना यह hybrid ministry जैसे वो जो Congress का जो उनस्पती जो गेवों के साथ बढ़ता है लेकिन गेवों आ लगे और जंगली बीज आ लगे अज जंगली बीच बड़े पैमाने में बढ़ रहा है अब लोकों को लगता है उनको बहुत कम समय में शौरत मिलती है दवलत मिलती है कुछ लोग बिल जाते हैंं है यह पर मेशृरकिर ओर से खबरदार यह पर मेश्ःरकिर नहीं हो सकता है क्यूंकि जो आग्या के अनुटर प्रमेशन की और से बिलकुल नहीं है। इस वचलते हैं जो वचन का चुनाओं फॉट बड़ा टॉपिक है पता नहीं मैं कितनी बाते बता पाओंगा लेकिन मत्वपूर्ण बाते हम देखेंगे पढ़ेंगे अम निति वचन का लिए और वचन 18 निति सोत्र 1318 जो शिक्षा को सुनी अनसुनी करता वह निर्धन उता और अपमान पाता है जो शिक्षा को सुनकर अनसुनी करता है कितने तुभी आईसे जिनको कितने बार तुभी पर्मेशुर का खलाम आता है और कहिता है कि पश्चाताम कर अपने जीवन को बतार You have to analyze yourself You should change your life But many times We never obey वो सरबाद हम उसको पालग नहीं करते हैं सुनकर अनसुनी करने वाले लोगों के बारे में बताया गया है Number 1 वो निर्धन होते और वो अपमानित होते निर्धन मतलब धन के शत्रे में नहीं सबी बातों में निर्धन हो जाते हो उनका प्रात्ना जीवन गरिब बन जाता है वो एक मिनिट के ओपर रातना नहीं कर पाते हैं तो कभी कभी करते ह Normally वह अरातना नहीं कर पाते वो खुदा के साथ समय नहीं बिता पाते उनके जीवन में लगाता है कैसे ना किसे अपमान मिलता है लेकि बाइबल कहिता है परन्टू जब भी परन्टू आता है जब भी कारण आता है जब भी पर आता है जब भी जब आता है तब समझने हैं मामला गंभी रहे तिस सीरियस परन्तु जो डाट को मानता उसकी महिमा होती है हालिलुया जो डाट को मानता है ना उसकी महिमा होती है क्या हम डाट को मानते हैं बच्चो क्या माबाप की डाट को मानते हो या मुझे बाइबल का पर पर नेश्श्वर कहता है कि जो डाट को मानता है वो महिमा को प्राप्त करता है अगर आपको महिमा चाहिए, if you want glory of God, we should obey our parents, we should obey the word of God, we should obey our senior people हमारे वरिष्ट लोगों की डाट हमें सुननी होगी, अब आप आशिशित लोगों डाट उने मिलती है, जिनका कोई है, डाट उने नहीं मिलती है, जो लावारी से अगर आज कितने तो भी आईसे है, जिनको माबाब नहीं है, जितने तो भी आईसे है, जिनको proper guide करने वाले नहीं है, इसलिए वो भटक गए थे, उसमें से महीं भी एक विर्टी था माबाब होने के बावजुत भी परिस्तितियों ने मुझे इतना भी गाड़ दिया था, कि मैं भी एक जमाने का एक गुंडा हुआ करता था, लेकिन धन्यवाद देता हूँ परमेश्वर को, उसने मुझे सही रस्ते पर लाया, और उसकी सेवकाई के लिए, मुझ जैसे वि मात में आपको में इंकरेज करना चाहता हूँ, खुदा वन आपको भी बड़ी परिमाने में इस्तिमाल करेगा, लेकिन आज उसके लिए जरूरी क्या है, महीमा उसकी होती है, जो डाट को मानता है, क्या आप डाट को सुनते हो, भाई बच्ट विति से कहता है, नितिवच् अपने बच्चों का बेफुजल लाड़ प्यार करने के वज़े से उनके बच्चे उनके सामने ही बिगड़ जाते हैं मुड़ के सामने उनका अपमान उनको इंसेड करते हुए उनको छोड़ कर चले जाते हैं क्यों में एक ऐसा बाप है जिसका नाम है यली बाइबल का परवेश और कहिता है पहला शामुएल का अगर हम दूसरा द्याई का बारा वच्चन पड़ेंगे वहां पे एली के पुत्र करिचान ये थी कि वह कुकर्मी थे जो मेल मिलाव वाले तंबू के पात्ट ऑफ यह इस स्त्रिया इबादत करती थी उन श्त्रियों के साथ ये फिनास और हफ़नी नाम के एली के बच्चे उनके साथ कुकर्म करते थे अदमसियत में कही ना कई चर्चस में मिनिस्ट्री में आज भी ये लुच्ची गिरी और कई ना कई ये कूकर में चल रहा है उसका कारण उसका एक में वह कारण है कि जो माबाप है जिनोंने सही समय पर डाट नहीं लगाए ये ये लिए उसका दूसरीया दियाय में 23 वचन से वो डाट लगाता है लेकिन डाट लगाने का समय खतम ह हुआता जब एक अनॉन परसं परणेशों के पास से आता है जो आनॉन परफेट है जो एली को कहता है कि एली तुने मुझे से अधिक आपने बच्छों का आधर किया है आप पर नेश्चों यह हुआ कहता है जो मेरा आदर करेगा मैं उसका आदर करूगा आज आपके बच्चे छोटे है यही समय में थोड़ा दिल पे पत्ता रखते हैं वगर जो गलती करते हैं गलती पर उंगली करो क्योंकि बाइबल हमें लाटी उठाने की पर्मिशन देता है अगर वो लाटी हम उठाते नहीं है सही समय पर तो हम उसको एक ऐसे समय पर आधोलोग में जाने के लिए रस्ता कोल देते बाइबल हमें अनुमत्य देती है पनिश्मेंट करने की, शिक्षा देने की, ताडना करने की, डाट लगाने की, उलाना करने की लेकिन आज किसी को ये बात अच्छी लगती नहीं Everybody want blessing message, encourage message, motivational message, prophetic message अगर आपे Amen Hallelujah करते हैं लेकिन अपने घरों में अपने परिवारों के साथ जिनके रिष्टे, जिनके तालुकाद ठीक नहीं है वे लोग prophetic message को Amen Hallelujah करते हैं आज ये मसीहत को फिर से एक बार कहना चाहता हो, ये मसीहत के फरनीचर को लगी हुई दीमक है, जो मसीहत को अंदर से खोकला कर रही है आज बड़े पैमान पर आज ये सब बाते, आज हम देखते हैं कि वापी बड़ी तादार में लोग जा रहे लेकिन धन्यवे लोग जो आज भी अपने परिवार के साथ वफादार है, अपने चर्च के साथ वफादार है, अपने वरिष्ट सेवक के साथ वफादार है, वही लोग आशिश को पाएंगे बाइबल कहिता है, आज वचन पढ़ेंगे, अम निती वचन का पनराद दिया आए, एक्चुली बहुत बड़ा टॉपिक है, लेकिन मैं पूरा नहीं कर पाऊंगा, लेकिन जितनी बाते मैं बताऊंगा, मैं चाहता हूँ कि आजीज हो, आप उसको ग्रेन करो पनराद दिया आए, और वचन दस, लिती वचन पनराद दस, जो मार को छोड़ देता, उसको बड़ी ताड़ना मिलती है, जो मार को छोड़ देता है, उसको बड़ी ताड़ना मिलती है, और जो डाट से बयर रखता है, जो डाट से दुशिमनी रखता है, वो अवश्य मर जाता है अब ही कुछ लोग ऐसे हैं जो डाट से वह रखते हैं आप कुछ लोग ऐसे जो डाट को कुछ महत्व नहीं देते जो नितिवाचल 29 एक में दिया है जो बार-बार डाट जाने पर भी हट करते जो हटीले होते जो उस शेत्र में हटिए बार-बार डाटने के बाद भी वही गलती करेंगे क्या होता है वो अच्छानक नश्ट हो जाएगा और उसका कोई भी उपाय काम ना करेगा जब मैं इस बातों को देखता हूँ न जो हमने नितिवचन 15-10 और नितिवचन 29-1 में जब पढ़ता हूँ न तो मेरे सामने एक इसराइल का पहला राजा आता है जिसका नाम है शाउल शाउल को शामुएल ने आके कितने बार डाट लगाई लेकिन डाट को सुनकर उसने अनसुना किया अन्तिव उपाई उसने किया वो जादू टोना करने वाली उस सौसर को चेटकिन के पास गया लेकिन उसका कोई उपाई ने हुआ उसको एक सापित मौट मिले शाउल मन गया लेकिन जब मैं डाट को ग्रहिन करने वाला विखती ताड़ना को स्विकारने वाला विखती वो जब स्विकारता है तो बाइबल कहता है कि परमेश्यों उसकी महिमा करता है वो है दाउद जब दाउद के हाथ से गलती हो गई दाउद ने उरिया हित्ती को जंग में मार दिया उसकी बीवी को अपनी बीवी बना लिया उसके साथ कुकर्म किया उसके बाद उसके जमाने में जो नभी ता जिसका नाम था नाथान नाथान परफेट नाथान जैसे लोग आज दिखते आज चिकनी चुपड़ी बाते पापीओं को प्राफेटं बताते अधर्मी को मोटिवेशनल बाते प्राफेट्स बताते लेकिन अधर्म नाम के प्राफिक मिनिस्ट्री के प्राफेट आज के दुनिया में बहुत ही कम है और आइसे लोगों को कोई पॉपिलम नहीं करता है अ दाउद के पास आता है और एक शब्द बोलता है मैं पुरा नहीं पड़ूँगा लेकिन एक शब्द जब बोलता है ना मुझे उस शब्द बहुत अच्छा लगता है वो बाते हैं हमें दाउद के जीवन से हमें दिखाई पड़ती है हालिलुया वेस लौट विवर्शिप लौट मेरा मेसेज मैं थोड़ा सा टाइम के अनुसर कट कर रहा हूँ इसलिए थोड़ा सा समय में गट बड़ी हो जाएगी इसलिए मैं प्रॉपर टॉपिक को छोड़कर अभी मैं जो ब बाते बताऊंगा दूसरा शामवेल बारा दिया है उसने एक दुष्टान बता या नातान ने कि किसी धनी के पात बहुत सारी गाय बैल बेड़ बकरी आए और एक बेड़ की बच्ची है किसी व्यक्ति ने एक धनवान ने गरिब की वह बच्ची को ले लिया उसको दावत म अनौन है वह दाऊत कैता है कोन है हो मैं उसको डंद दूंगा और चार गुना उससे वसलु करूंगा नातान ने ये बताने के बाद नातान मूण पर दाऊत को कहता है तक नाताने दाऊत से कहा दूसरा सब्सरां चाह वह श्या Design मनूष्य से है तुही वो मनुश्य है आज कहा गई है लोग कहा गई है इसे प्रॉफिटिक मिनिस्ट्री मुझे पता ने चलता कि अगर पापियों के बारे में अगर प्रॉफिसी आ रही है उसका उसकी बढ़ती का उसके प्रमोशन का अमेरिका के विजा का जो दो बीवियों के साथ रहता है उसके लिए सेवकाई की प्रॉफिसी आ रही है मैं बहुत सहरे हैं इसे लोगों को देख चुका हो और इतने नादान लोग होते हैं ये लोग जान बुझकर कि वो कर देखो मुझे प्रॉफिट ने उसे देखो सेवकाई के लिए चुनाए हाला कि दो बीवियों के साथ रहता है वर्शिप करने वाले में कुछ लोग ऐसे दिखते उसका कारण क्या है पता है कि आज के डिट में डाट, ताड़ना, उलाहना, भटकार और अधिन्ता का संदेश दिया नहीं जा रहा है गलतियों पे उंगली रखी नहीं जाती है और जहाँ पे गलतिया दिखा जाती है वहाँ पे वो डाट को नहीं मानते है अंत में वो नाश हो जाते कितने सारे जो मार से भटक गए इसका कारण क्या है वो डाट को सेनने कर पाए दाउद को जब नाथान खोड़े मूँपर कहिता है वो बनुश्य तो है दाउद नाथान डरा नहीं आ रहे ये तो इस राज्य का राजा है ये मुझे मार देगा लेकिन नाथान बिलकुल डरा नहीं उसे कहा यस तुई वो विक्ति है आज मुझे समझ भी नहीं आता है कि सभी पॉफेट्स को सभी लोगों को लोगों के अच्छी अच्छी बाती ही दिख रही है उनको इजरते ये मिलेगा जमिन जाइदात मिलेगी बीबी आइसी मिलेगी घर आइसा मिलेगा सभी क्या गलतिया नहीं दिखाता है क्या परनिशुन यह शफात और आहब राजा के दमाने में सिद्धिकिया के साथ 400 नभी थे जो एक ही भविश्वानी कर रहे थे राजा के सामने राजा को कुछ करने वाली भविश्वानिया कर रहे थे लेकिन एक विक्ती था जिसका नाम था मिका इमला का फुत्र मिका उसने दुख की रोटी और दुख का पानी उसने स्विकारा लेकिन उसने सच्ची बात बताई उसने आहाब की मृत्यों बताई उसने आहाब की गंती बताई और ये सब बातों ये सम्भीखा को कुछ दिन के लिए जेल में जाना पड़ा। दिल्मया जिसने यहाकी निवाचा को क्लेरकर बताये ये बात होने वाली है। उसको भी जेल जाना पड़ा। अच्छे काम हो के लिए जेल जाना पड़ा। तकलीब उठानी पड़ी। आज कोई नहीं चाहता है कि मुझे कोई डाते। पास साल का बच्चा भी चाहता है माबाप मुझे बात नहीं सुनीए। मुझे ये कर्शन नहीं चाहिए। मैं जानता हूँ मेरा सब कुछ क्या करना है मुझे। और यहीं लोग आगे जाके कई न कई बिगड जाते और अपना जीवन नाश करते। धन्यवे लोग। मैं लास पॉइंट पर आता हूँ मेरे बहुत सारे बाते बता नहीं थी। लेकिन बताने कि ग्राउंड लेवल तैयार करते करते समय आगे चला जाता है। उसके लिए हमें चलना होगा नए नियम में उसके परले मैं आपको Bible कांसिरत्रा करना चाहता हूँ जो 2, 3, 3 आद्यय है वचन कर दोकी में कभी कभी आप लोग आप लाले मेसेज देटे ना इसकों और साथम आ लेकिन उनको मुझे इसा लगता है कि उन्होंने मत्य मार्ग लूक योहन्ना उसके आगे उन्होंने बाइबल पड़ी नहीं है इसलिए उनको यह समस्ता नहीं है अगर आप बाइबल का फंडामेंटल टीचिंग को अगर आप देखोंगे जो चार बातों में मार्ग दर्शन करता है फंडामेंटल टीचिंग बूल भूत सिद्धान्थ बूल भूत नीव क्या है जो दो तिमत इतीन सोला में दिया है और वाइबल कहिती है वहाँ पे संपूर्ण पवित्र पर्वेश्यों की प्रेविना से रचा गया और उपदेश समझाने अर सुधाने और धर्मिक्ता की शिक्षा के लिए लाबदायक है यहां पर समझाने सुधाने के सुधाने की जगे पे अधिर्ब्यों कर शोता अध्य में चलेगे इसलिक किताब के वहाँ पे पॉलुस इम परचार कर समय तयार रहे सत्यत सब प्रकावे की संशिलता और शिक्षा के साथ उलाना दे और डाट और समझा उलाना और डाट ये दो बात आई आपके पर पहलुस गलत शिक्षा दे रहा है क्या कुछ लोगों ने मत्ते साथ एक कोई चिपका के रहा है दोश हम दोश नहीं निकाल रहे पहलुस ने एक बात आव बताई अगर वह बात को भी आगर आप समझोगे जो पहला पत्रस में दिखता है पहला पत्रस की किताब में वह बाचवाद दिया है पाप करने वालों को सब के सामने समझा दे ताकि और लोग भी डवे अब इंगलिज वाइबल में प बाकी लोग बच जाए आपको पास्टर ने चार लोगों ने चार लोगों में आमें इंसल्ट किया मेरे पिताजी मेरे मम्मी मेरे सहीलियों के सामने मेरे दोस्तों के सामने मेरा इंसल्ट करते मुझे आपको बताना है बच्चो अगर आपको चार लोगों में अगर आपके माबाप आपकी गलती बताते डाटते उलाना देते ताड़ना देते फटकार देते तो ये आपके लिए ब्लेसिंग है ताकि चार लोगों में जो डाट आपको मिले ना आगे जाके चार हजार लो कर वरस नहीं पीना जानते इसलिए बहुत सारे लोग मार्व से भटक जाते उनको केवल blessing की मेसिज चाहिए उनको केवल motivational मेसिज चाहिए उनको केवल God love you पर्मेश्व आपसे प्रेम करता है पिर आप कैसा भी जीओ आइसे में से चाहिए लेकिन जब करिक्षन आता है तो उनको आच्छा नहीं लगता है पालुस यहां पे गहिता है मराटी में देले बाकी चाहिए वाटाव बनुस सग्ण्यान समर्थ आसा निश्यत कर त्याला ढाट त्याला जाब आज यह नहीं हो रहा है चलते हैं मेरे 5 मिन बचे के वल इस 5 मिन में उज्जे में बात बताना है अगो आमें इबरानी का किता बारात गया है और वच्चन दो में पता पचलती है तुम दुख को दुख को ताड़ना समझ कर सहलो परमेश्वर तुम्हें पुत्र जानकर संतान गलती करती है ना तो आपको ताड़ना करनी होगी डाटना होगा उलाना देना होगा फटकार देनी होगी क्योंकि वह अधों लोग के मार्ण से बच जाए अगर आप बहुत ही एक्स्ट्रा प्यार दर जाते गलतिया करने के बाद भी वह अपने बच्चों को गई दे मेरा प्यारा मेरा दुलारा मेरा राजकुमार सारी दुनिया को तकलित देते तो भी यह उसका प्यारा लेकिन धंदे में माबाब आपने बच्चों को जो चाहिए वो सब कुछ चीज़े उनको देते लेकिन आपने बच्चे जब गलतिया करते तो कॉंप्रमाइज ना करते होई शत्यका सारा लेक्या अपने बच्चों के साथ योग्य बरताओ करते वे योग्य नाई करते वे उनको सबक सिखाते हैं उनको सबक इसलिए सिखाओ ताकि वह भविश्य में गलती ना करें गाई बाइबल यह आपने कहिती है मेंपोइंट पर चलेंगे आप वे तो अपने अपने समझ के अनुसार थोड़े दिनों के तक तुम्हारी लिए ताड़ना करते थे पर वो तो हमारे लाब के लिए करता है आट वचन मैंने मिस किया यदि वो ताड़ना जिसके भागे सब होते है तुमारी नहीं हुई तो तुम पुत्र नहीं पर व्यविचार की संतान तेहे अगर आपको कोई ताड़ना नहीं देता है तो आपको समझ नहीं कि आप किसकी संतान है मैं फिर से पढ़ना नहीं चाहता आप आपके बाइबल में इब्राणी का बारात दियाए वचन साथ से लेके 11 तक पड़ो आगे दियाए थोड़े दिनों तक आप ताड़ना करते थे वो आपके लाप के लिए करते थे कि हम भी उसकी पवित्रता के भागी हो जाए नमबर एक ताड़ना, डाट, उलहाना, भटकार ये क्या लेकर आती है पवित्रता का भागीदार हम बनते हैं ब्लेसिंग नमबर वान, पार्टनेकर आफ होलिनेस अगर आपको ताड़ना मिलती है न तो उस ताड़ना को उस दुख को उस सभी उलहाना को स्विकारो अपने आपको कर्शन करो अगर गलतिया हो रही है, नशिली बातों में पढ़ रहे, रभी चाम में जा रहे, बिफोर मेरेज आ फेर, आफ्टर मेरेज आ फेर, अगर ये बातों में पढ़े है अगर वच्चन की ताड़ना आई है न तो अपने आपको बदलो और पवित्रता के भागीदार वन जाओ ताड़ना के द्वारा मिलने वाले आशिष नंबर एक पवित्रता के भागीदार आप परमेश्वर उसकी इच्छा ये है, मैं पवित्र हूँ, इसलिए पवित्र बन जाओ वो कहता है कि मैंने तुम्हें पवित्रता की भुलाहट दी है, वो कहता है मेरी इच्छा है कि तुम पवित्र बनो उसकी इच्छा पवित्रता पे है, उसकी भुलाहट पवित्रता पे है, और उसकी आग्या भी पवित्रता पे है जब मैं ताड़ना को साइन करता हूँ और अपने आपको बदलाव करता हूँ जब मेरे जीवन में मैं पवित्र परमेश्यूर का पवित्र भागिदार बन जाता हूँ आगे वर्तमान में हर प्रकार की ताड़ना आनंद की नहीं होती है मुझे पता है आपको डाटा जाता है तो आपको भुरा लगता है आप मायूस होते है अच्छा नहीं होता है आनद की बात नहीं है तुभी आगे देखो क्या रहता है पर शोकी की बात दिखाई पड़ती है बहुत दुकी बात दिखाई पड़ती है तो भी जो उसको सहते सहत पक्के हो गए WILD TWO आप क्या बंते में देगए अप ताडना सहें करने वाले डाट सुनने वाले उलहना को सिहारने वाले फटकार पर करते करते आप करिक्षन लेने में पक्के बन जाते हो जो विक्ति करिक्षन लेता नहीं न वह जिन्दगी भर गलतियों से गलतिया करते हुए एक दिन विनाश हो जाता है जिसके बारे में आपने उन्तिस एक में देखा है जो हटी लाव रिखती है जो सुनकर अंसुना करता है वो आखर में विनाश हो जाता है शावल के नही लेकिन जो ताड़ना को स्विकार कर अपने जीवन में बदल मत जते नहीं किया ने ही दाउत की संटान हालिलुया नमबर दो की व्लेसिंग मंदो bağ पक्तू हो जाते किसले पक्रynn गुछ भुष्सें में पक्तार आलग दुनिया की वातों में पक्ता लेकिन हम पपित्वत्ता के भागि rasa का के हां за Chicago लोगों में घल्टी करने के बाद जहों गल्ती दिकाई जाते ना वह घल्नृ हम हजारों लोग में नहीं करते हैं अप्चार लोगों में भले अंहीं हसे हता हुआ लेगिन हजार लोगो में खुरावन हमें सब्साइद करेगा आमेन, अभी नमबर तीन की ब्लेसिंग देखो क्या गए थी, बाद में उन्हें चैन के साथ दरम का प्रतिफल मिलता है, मेरा संदेश यहाँ पे खतम हुआ है, तीन ब्लेसिंग्स, नमबर एक, पवित्रता के भागिदार, नमबर दो, पक्के बनते, दार सुनने में, दरम का प्रतिफल, फूट आप राइचेसनेस, जिसके पास यह फूट आप राइचेसनेस नहीं है, लेकिन दुनिया भरके सारे वर्दान है, शायद आप अच्छे बजाने वाले होंगे, शायद आप बहुत पावर्फुल प्रात्ना करने वाले होंगे, शायद आपने आप ताड़ना को लेते नहीं है, आप बलवा करते हो, अगर आप आपके जीवन से विद्रो करते हो, बगावत करते हो, बागी बनते हो, रिबेलियन बनते हो, तो आपके जीवन में शायद दुनिया की दवलत शोहरत आएगी, लेकिन धरम का प्रतिफल, इस यह फूट प् बनता है, और येश्व मसी किसके लिए आना है पता है, पहला पुलरुथान किसका होगा पता है आपको, पहला पुलरुथान धरमी लोगों का होगा, जिनके आंदर वो धरम है, मैं मसी धरम की बात नहीं कर लाओ, राइचेस्टेस की बात कर लाओ, नितिमत्व जे नितिमा chan के इनिता में ज्योंटäre जूंप जीते हैं उन्हें धर्रमिराम प्रतिपल मिलता है फिर भले वह जिन्दा हो यह कबस्तान में उचब धर्मी राजा मद्धियाकाश में जिनके पाद का प्रतिपल कि ऑब pad में फोगोगे यह जिन्दा है वो महिमा के शरीर को लेकर चलेंगे आमेन यह है फाइदा शायद किसी का हाथ रखने के द्वारा वह अभिशिक मिलेगा आप कैंसर को ठीक करोगे लेकिन किसी की डाट सुनने के द्वारा किसी सेवक का फटकार सुनने के द्वारा ताड़ना को स्विकारने के द् आप परमेश्वर की रापपर परित्रता के भागी होंगे और परित्रता के भागी होते वे आप पक्के जीवन में पक्के बन जाओगे और आपके पाद धर्म का प्रतिपल रहेगा यही प्रतिपल परमेश्वर के राज्य में आपको मुर्दा हालात में या जिन्दा हालात में जरूर और जरूर लेके जाएगा आमेन क्या चाहिए हलिलुया मेरे टाइम खतम हुआ बहुत सारी बात ही बता नी थी उसे लेकिन पताने मेरे पास अगर कुछ नहीं है और कौन सी चीज अगर जल्दी खतम होती तो वह वक्त क्योंकि मुझे ऐसा लगता ही कि यह घड़ी है ना शायद मेरे साथ कुछ शत्रू है या मेरे दुश्मनी है उसके साथ यह बहुत जोर से दोड़ती है और बहुत जल्दी टाइप खतम हो जाता है इसलिए मैं जो बताने के लिए बहुत साज बात होती है मुझे की बता नहीं कि यह अलगाओ के वे लोग बल यह सब बगावत के वे लोग जिन्होंने बलवा किया है वो अपने अपने सेवोकों के पास लोटो शमा मागो को हमसे गल्ती हुए हम आपके आदिनता बले आप मिनिस्ट्रे अलग करो लेकिन आप किसी के अदिनता में रहिके वो जब डाटे दवाब हाणं करो क्यूंकि गुपत Bevain, बाइबल कहीता है खुली डाट गुपत प्रेश साधिक है जो डाग को सुनता है बाइबल कहीता है उसकी महिमा होती है अगर महिमा चाहिए अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये बाते बहुत ज़रूरी है मैंने बहुत सारे लोगों को सेवकाई में देखा है मेरे साथ में देखा है थोड़ा मुद कुछ मिल गया तो वो फेमस हो गये वो चले गये लेकिन आज वो कही पर भी नहीं है आज उनके हलाद बहुत बुरी है जिन्होंने कर्शन लिया नहीं जिन्होंने ताड़ना ली नहीं आज उन्होंने अपनी मनमानी करने के वज़े से आज वो नाकामियाबी का मारु में चल रहे हैं वो कही पर भी कामियाब नहीं वो आज कही नगए फेल हो गए क्यों क्योंकि जो डाट कर देता है ना वही तुम्हारा बाब होता है जो तुम्हारी गल्तियों को दिखाता है न वही तुम्हारा विक्ति होता है जो तुम्हें सही रस्ते पे लेकर आता है लेकिन आज मसीहत में परिवारों में यह बात है बच्चे इंटरकास कर रहे और कहा जाता है अमने एक आत्मा को जीता है बक्वास है यह यह आत्मा को ज आठ के द्वारा ताड़ना के द्वारा जो तीन ब्लेसिंग है वोलिनेस जिसके हम भागिदार बनते पक्के बनते हम सहिर करने के लिए हम पपा और ममी को कहेंगे सुनाओ अमारे लिए अच्छी बात है बताओ मैं तो चाहताओ कि मेरी गल्ती कोई दिखाए मैं तो चाहता हूँ मेरी गल्ती में कोई उंगली रखे जो सही है अगर कोई बड़ा हो या छोटा हो वो मेरी गल्ती दिखाए सकता है क्योंकि चार लोगों में मेरी गल्ती जो दिखाएगा वही गल्ती को मैं करेट करूँगा हजारों लोगों में सही चलूँगा हल्युलूया, भभु करें इस वच्छन के दुआरे आपको बहुत आशिश भिले, अगर इस वच्छन के दूआरे खुदावन ने आपको आशिशित किया है, तो इस वच्छन को जादा से जादा फैलाओ, ताकि आपके जीवन में परवेश्वर की महिमा होती रहे, आप वव बप्रेस्थ